Hey guys, welcome back to our new video. This is Mayank and you are watching me on my YouTube channel genuine Mayank. So friends, आज की वीडियो में मैं डिस्कस करने वाला हूँ tes 47 के SSB अगर आप देने जा रहे हैं तो आपको ट्रैवलिंग अलाउंस यानी कि टीए के लिए क्या क्या चीज़ों का ध्यान रखना है, किन किन डॉक्यूमेंट्स को आपको बिल्कुल से सही से लेके जाना है एंड SSB Date और SSB center क्या Change कर सकते हैं, इन सभी चीज़ों पे बात करने वाले हैं। तो वीडियो को करते हैं बिना किसी देरी के स्टार्ट। वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दो, चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना, क्योंकि इस चैनल पे ऐसा ही कंटेंट मिल जाता है। तो वीडियो को करते हैं बिना किसी देरी के स्टार्ट। सो नमस्कार दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं ट्रैवलिंग अलाउंस की। तो ट्रैवलिंग अलाउंस जिनको नहीं पता मैं उनको पहले बता देता हूँ कि ट्रैवलिंग अलाउंस यानी कि टीए आपका होता है, जो भी आपके फर्स्ट टाइम SSB देने जा रहे हैं उनको SSB की तरफ से उनका आने और जाने का किराया वापस कर दिया जाता है। तो यहाँ पे दो तरह के, जैसे ही आप वहाँ पहुँचेंगे तो आपको दो तरह के वहाँ पे कैंडिडेट्स मिलेंगे, एक फ्रेशर होंगे एक रिपीटर होंगे। तो फ्रेशर्स को आपको बोला जाएगा कि आप लोगों को टीए का फॉर्म फिल करना है, तो टीए का फॉर्म आपको वहीं पे फिल कराया जाता है। तो टीए का फॉर्म फिल करते वक्त आप लोगों को ध्यान में रखना है कि आपके पास एक बैंक की पासबुक की फर्स्ट पेज की फ़ोटो कॉपी होनी चाहिए एंड जो आपने वहाँ पे फॉर्म फिल कर रहे हैं यानी कि उसमें जो भी आप एंट्री कर रहे हैं डाटा यानी कि अकाउंट नंबर है, नेम है, तो इन चीज़ों को आप बहुत ध्यान से फिल करें, क्योंकि अगर इन चीज़ों में आपने वहाँ पे फॉर्म फिलिंग में गड़बड़ी कर दी तो आपका टीए कट जाएगा। और टीए का मतलब होता है काफ़ी अमाउंट हो जाता है, आने और जाने का आपका सारा पैसा वापस मिल जाएगा। तो आप इस मौके को बिल्कुल भी ना जाने दें, तो आप बिल्कुल भी वहाँ से ध्यान से भरें। उसके लिए आपको लेके जाना है आपके बैंक पासबुक की फर्स्ट पेज की फ़ोटो कॉपी, ये आप ज़रूर ले जाना। कम से कम आप दो फ़ोटो कॉपी करा लीजिए, वैसे तो एक की ज़रूरत ही पड़ती है लेकिन आप दो ज़रूर करा लेना। एंड इसके अलावा कौन-कौन से डॉक्यूमेंट लगते हैं वो मैं आपको बाद में बताऊंगा। जैसे ही आपका call up letter आ जाता है, तो call up letter बहुत जल्द आने वाला है, सो चैनल पे जुड़े रहना, आपको पता चल जाएगा। अब बात करते हैं कि आप SSB date change कर सकते हैं या फिर नहीं। तो इसका आंसर है नो, आप SSB Date और SSB center को Change नहीं कर सकते हैं। एक बार आपने जो डेट सेलेक्ट कर ली उसके बाद आप Change नहीं कर सकते हैं। बाई चांस अगर आपने डेट सेलेक्ट नहीं कर पाए, किसी कारण से आप डेट सेलेक्ट नहीं कर पा रहे हैं, तो भी घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। अपने आप जो सिस्टम द्वारा आपको एक डेट अलॉट कर दी जाएगी, उस डेट पे आपको उस सेंटर पे आपको रिपोर्ट करना होगा जिस डेट पे आपको बुलाया जाएगा, जो भी डेट आपकी रिपोर्टिंग की होगी। सो कोई प्रॉब्लम नहीं है अगर आप डेट सेलेक्ट नहीं कर पाए, लेकिन अगर एक बार आपने सेलेक्ट कर ली है तो फिर आप Change नहीं कर सकते हैं, चाहे वो SSB center हो या फिर SSB Date। I think ये आपका जो डाउट था वो क्लियर हो गया होगा। इसके अलावा अगर कोई डाउट रहता है तो कमेंट बॉक्स में जरूर आस्क कर लेना, मैं उसका रिप्लाई देने की पूरी कोशिश करूँगा। सो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में फिलहाल इतना ही रखते हैं। हाँ, अगर आपने टेलीग्राम चैनल अपना नहीं ज्वाइन किया तो ज्वाइन कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन में। अगर वहाँ पे लिंक काम ना करे तो आप टेलीग्राम पे जाके सर्च कर लेना genuine Mayank chats and genuine Mayank official, दोनों को जरूर ज्वाइन कर लेना। सो अगर इसके अलावा कोई डाउट होता है तो कमेंट बॉक्स में जरूर आस्क कर लेना। सो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए जय हिंद।